Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाले हूँ इंस्टेंट नमकीन की रेसिपी। इस नमकीन की खास बात यह है कि इसे हम आज बनाने वाले हैं केवल दो चम्मच Oil के साथ। जी हाँ, आज हम इसे केवल दो चम्मच Oil में बनाएंगे। साथ में मैं इसमें कोई भी स्पेशल मसाले का यूज़ नहीं कर रही हूँ, जिससे आपको जब भी नमकीन बनाने का मन हो आप सिंपल घर के मसालों से ये नमकीन बना के तैयार कर सकते हैं, केवल चिवड़ा और मुरमुरा से। तो आप एक बार ये इंस्टेंट बनने वाली नमकीन बना के जरूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और आप इसे चाहें तो महीने भर तक आराम से स्टोर करके रख सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में, बिल्कुल भी नरम नहीं पड़ेगी, एकदम बढ़िया रहेगी क्रिस्पी। तो चलिए नमकीन बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम डालेंगे आधा चम्मच Oil. Oil जैसे गर्म हो जाएगा इसमें जाएगी एक cup मूंगफली। तो यहाँ पे मूंगफली को डाल दें और अब हमें मूंगफली को थोड़ा सा भून लेना है, यानी कि रोस्ट कर लेना है, जिससे कि ये थोड़ी सी क्रिस्पी हो जाए, जितना भी इसका मॉइस्चर है वो चला जाए, क्योंकि मूंगफली में अगर मॉइस्चर रहेगा फिर आपका नमकीन जो है वो खराब हो जाएगा। इसीलिए जितनी भी चीजें आप डालें, नट्स वगैरह, वो सारे हम अच्छे से रोस्ट करके डालेंगे। और ये देखिए, पहले से लग रहा होगा आपको मूंगफली जो है उसका कलर चेंज है, ये अच्छे से रोस्ट हो चुकी है। अब इसमें डाल देंगे दो पिंच नमक। तो नमक से टेस्ट बहुत अच्छा आएगा नमकीन में। और इन्हें रख देंगे अब साइड में। अब अगले बैच में हम आधा चम्मच Oil डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे। और इसके बाद अब हमने लिए हैं यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स जिन्हें हम फ्राई करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हमने जो गरी है वो ली है, उसे लंबाई में कट कर लिया। साथ में हरी मिर्च डाल रही हूँ मैं और इन्हें हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। गरी को जो है फ्राई होने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, इसीलिए हमने गरी को पहले डाला। और हरी मिर्च भी डाल दी है फ्लेवर के लिए, जैसे कि तीखा फ्लेवर आएगा। अगर आपके पास करी पत्ता हो आप वो भी डाल सकते हैं। और ये देखिए गरी फ्राई हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे भुने हुए चने। तो चने का जो ऊपर का छिलका है वो हमने निकाल दिया है, अगर आपको नहीं निकालना हो तब आप ऐसे भी डाल सकते हैं। और इन्हें भी रोस्ट कर लेंगे, क्योंकि बरसात का सीजन है तो इन सारी चीजों में मॉइस्चर आ जाता है। और अब यहाँ पे बाकी के बचे हुए नट्स डाल देंगे। तो यहाँ पे काजू, बादाम और किशमिश सारी चीजें हम डाल देते हैं। आपको जो भी इसमें से ड्राई फ्रूट्स पसंद है वो आप स्किप कर सकते हैं, या आपको कुछ इसमें ऐड करना हो तो ऐड कर सकते हैं, इससे फ्लेवर बढ़ जाएगा नमकीन का। और ये देखिए सारी चीजें हमने थोड़े टाइम के लिए रोस्ट कर ली मीडियम फ्लेम पर, अच्छे से ये क्रिस्पी हो गई हैं। अब यहाँ पे जाएगा थोड़ा सा काला नमक और इसके बाद लाल मिर्ची पाउडर। बस दो ही मसाले हमें डालने हैं, इससे इनमें थोड़ा सा टेस्ट आ जाएगा और ये खाने में जो है अच्छी लगेंगे। मिक्स कर लें और इन्हें निकाल के रख देंगे अब साइड में। तो यहाँ पे एक प्लेट में मैं सारी चीजें रखती जा रही हूँ। अब हम यहाँ पे Oil डालेंगे दो चम्मच। इस बार थोड़ा सा मैंने ज्यादा Oil डाला है क्योंकि हमें इसमें पोहे को फ्राई करना है। तो हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर को इस तरीके से पका लें और जब ये बबल्स आने लगे, जैसे कि ये देखिए आप देख सकते हैं बबल्स आ गए। अब यहाँ पे जाएगा पोहा।
और पोहे के साथ ही यहाँ पे डाल रही हूँ मैं आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। बस इतने ही मसाले डालें। अब हमें पोहे को अच्छे से कंटिन्यू पलटते हुए रोस्ट कर लेना है जब तक कि ये जो पोहा है वो अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाता। जब पोहा अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगा तब इसमें एकदम बढ़िया से हल्दी पाउडर चढ़ जाता है और इसे पकाने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, यानी आपको 10 मिनट का टाइम लगेगा। और ये देखिए टोटल चेंज हो गया है, स्टेज देख सकते हैं, पोहे में अच्छे से हल्दी का कलर चढ़ चुका है, यानी हमारा पोहा रोस्ट हो गया। अब इसे निकाल के साइड में रख देंगे और यहाँ पे एक चम्मच घी डालेंगे। इस बार हमें घी का यूज करना है। साथ में डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी का पाउडर और इसके बाद थोड़ा सा नमक, तो दो पिंच नमक डाल दें और एक कटोरी डाल देंगे। अब यहाँ पे मखाना, मखाने डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके घर में रखे हो तो आप डाल सकते हैं, वरना नमकीन इसके बिना भी बन जाएगा। मैंने इसीलिए ऐड कर दिया क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हेल्दी ऑप्शन है और स्नैक्स के लिए तो बेस्ट है। और इन्हें हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे, करीबन तीन से चार मिनट लगेंगे और ये एकदम बढ़िया से रोस्ट हो जाते हैं मीडियम हाई फ्लेम पर। अब मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ कि कितना आपको रोस्ट करना है। तो यहाँ पे एक मखाना मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। तो ये देखिए आप, एकदम आसानी से टूट गए, यानी मखाने रोस्ट हो चुके हैं। इन्हें भी हम रख देंगे प्लेट में। तो यहाँ पे मैंने एक प्लेट ली है, इसी में मैं सारी चीजें रखती जा रही हूँ। अब यहाँ पे वापस से हम घी को गर्म कर लेंगे। इसके बाद इसमें जाएगा जीरा, सौंफ आधा चम्मच, राई जाएगी तो यहाँ पे आधा चम्मच राई मैंने डाल दी। इसके बाद हल्दी का पाउडर थोड़ा सा डाल देंगे। बस इस बार हमें धनिया पाउडर वगैरह नहीं डालना है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे मुरमुरा। तो मुरमुरा जो है वो एक कटोरी है। साथ में नमक डाल रही हूँ आधा चम्मच। लाल मिर्च पाउडर इस बार हमें नहीं डालना है क्योंकि हमने पोहे में लाल मिर्च का पाउडर डाला, साथ में हमने नट्स के साथ जो है हरी मिर्च को फ्राई किया, इसीलिए अब नमक मिर्च वगैरह डालने की जरूरत नहीं है। और ये देखिए मुरमुरा एकदम क्रिस्पी हो चुका है। अब बारी आती है सारी चीजों की मिक्सिंग की। तो यहाँ पे सारी चीजें मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मैं डालूं थोड़ी सी मिक्स नमकीन, साथ में मैंने जो मसाला आपसे कहा था वो ये है मैगी मसाला, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। एक चम्मच डाल देंगे शक्कर का पाउडर। तो ये मैंने घर में ही शक्कर को पीस लिया है और ये पाउडर बना के तैयार कर लिया। मिक्स कर लेंगे और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा इंस्टेंट बनने वाला chivda namkeen एकदम तैयार है। तो आप इसे एक बार जरूर बनाएं। इसे आप एयर टाइट कंटेनर में महीने भर तक आराम से स्टोर कर सकते हैं। और ये देखिए दिखने में कितना बढ़िया लग रहा है, देखने में जितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है टेस्ट में उतना ही अच्छा है। तो आप एक बार ये नमकीन बना के अपने घर में जरूर ट्राई करें, आपको बहुत ज्यादा पसंद आने वाले है इसका टेस्ट और ये बहुत ज्यादा हेल्दी भी है। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी एक बार जरूर ट्राई करिएगा और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और मेरी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए गुड बाय।